नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम में और मैं हूँ आपके साथ गौरव राजेंद्र। जैसा कि आप जानते हैं, Ajayastromoneyguru जो कि ग्लोबल स्तर पर एस्ट्रो फाइनेंस डिजिटल एकमात्र ऐसा चैनल है जो कि 42 कमोडिटीज का एनालिसिस आप तक पहुंचाता है। चलिए शुरुआत करते हैं शो की और आज बात करेंगे मलेशियाई एस्टेट ऑनर्स एसोसिएशन यानी MEOA ने सोमवार को रॉयटर्स को बताया कि मलेशिया को पाम तेल की ऊंची कीमतों को भुनाने का एक सुनहरा अवसर याद आ रहा है और लगभग एक लाख बीस हजार श्रमिकों की गंभीर कमी के कारण अधिक उत्पादन नुकसान हो सकता है। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ताड़ का तेल उत्पादक अपने महामारी से संबंधित आव्रजन प्रतिबंधी के कारण श्रम की कमी के कारण ताड़ के फल की कटाई के लिए संघर्ष कर रहा है। क्या कुछ खबर है, देखिए इस रिपोर्ट। विदेशी कर्मचारी ज्यादातर इंडोनेशिया से आमतौर पर मलेशियाई संपदा में लगभग 80% कार्यबल बनाते हैं, जो कि महामारी की शुरुआत में लगभग चार लाख सैंतीस हजार थे। MEOA ने कहा कि श्रम संकट, शीर्ष उत्पादक इंडोनेशिया में निर्यात कैप और रूस यूक्रेन युद्ध के कारण पाम तेल की कीमतें इस साल रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुँच गई हैं, लेकिन मलेशियाई उत्पादक इसका लाभ उठाने में असमर्थ हैं। MEOA ने कहा कि दुखद वास्तविकता यह है कि मलेशिया एक थाली पर पेश किए गए सुनहरे अवसर से चूक रहा है, क्योंकि हम वर्तमान सीमित श्रम शक्ति के खिलाफ निर्धारित उपयुक्त कटाई दौर में सभी पाम तेल की गुच्छों की कटाई का सामना करने में सक्षम नहीं हैं। दरअसल आपको बता दें कि सितंबर में मलेशिया ने ताड़ के बगानों के लिए बत्तीस हजार प्रवासी कामगारों की भर्ती को मंजूरी दी, लेकिन होल्डअप की अनुमति के कारण विदेशी श्रम अभी तक देश में प्रवेश नहीं कर पाया है। समूह ने कहा है कि 2022 के उत्पादन के लिए उद्योग का अनुमान 18.6 मिलियन टन होगा। यदि श्रम तुरंत नहीं आता है तो इसे और कम किया जा सकता है। पिछले हफ्ते राज्य एजेंसी मलेशियाई पाम ऑयल काउंसिल MPOC ने 18.9 मिलियन टन के पहले अनुमान से वर्ष के लिए अपने उत्पादन दृष्टिकोण को घटाकर 18.6 मिलियन टन कर दिया। अगर सरकार बत्तीस हजार विस्तारित परमिट जारी करने में धीमी प्रगति के बीच अब कार्रवाई करने में सक्षम नहीं है तो इस प्रक्षेपण को कम और कम किया जा सकता है। इंडोनेशिया ने पिछले हफ्ते प्रतिक्रिया और प्रक्रिया संबंधी मुद्दों का हवाला देते हुए अपने नागरिकों को मलेशियाई पाम तेल बागानों में काम करने के लिए भेजने की योजना को रद्द किया था।
कंसल्टेंसी सनविन ग्रुप के एक मुख्य कार्यकारी संदीप बाजोरिया ने कहा कि इंडोनेशिया से भारत आयात मई में गिर गया, लेकिन रिफाइनर मलेशिया, थाईलैंड और पापुआ न्यू गिनी से अधिक खरीदने में कामयाब रहे। दुनिया के सबसे बड़े पाम तेल उत्पादक और निर्यातक इंडोनेशिया ने 28 अप्रैल को घरेलू स्तर पर बढ़ती कीमतों को नियंत्रित करने के लिए उत्पाद के निर्यात को रोक दिया। जकार्ता ने 23 मई से निर्यात को फिर से शुरू करने की अनुमति दी। आपको बता दें कि घरेलू आपूर्ति की सुरक्षा के लिए नीतियां बनाई। Solvent Extractors Association of India Mumbai स्थित एक व्यापार निकाय जून के मध्य में मई के आयात के आंकड़े प्रकाशित करने की संभावना है। एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया कि मई में भारत का सोया तेल आयात बढ़कर तीन लाख बावन हजार छः सौ चौदह टन हो गया और जो कि अप्रैल में तीन लाख पंद्रह हजार आठ सौ तिरपन टन था। आने वाले महीने में देश का सोया तेल आयात तेजी से बढ़ सकता है, क्योंकि नई दिल्ली ने 20 लाख टन जिन्स के शुल्क मुक्त आयात की अनुमति दी है। एक वैश्विक व्यापारिक फर्म के मुंबई स्थित एक डीलर ने कहा कि सरकारी अधिकारी ने कहा है कि सूरजमुखी तेल का आयात मई में बढ़कर एक लाख तेईस हजार नौ सौ सत्तर टन हो गया, जो एक महीने पहले सड़सठ हजार सात सौ अट्ठासी टन था। भारत मुख्य रूप से अर्जेंटीना और ब्राजील से सोया तेल और यूक्रेन और रूस से सूरजमुखी तेल खरीदता है। डीलर ने कहा कि यूक्रेन से सन ऑयल शिपमेंट बंद हो गया है। भारत रूस से अधिक आयात करने की कोशिश कर रहा है। बाद लगभग तीन लाख दो हजार टन ताड़ के तेल निर्यात परमिट जारी किए गए हैं। वरिष्ठ मंत्री लुहुत पंडजैतन ने रविवार को किसानों और निर्यातकों को आश्वस्त करते हुए कहा कि अधिकारी परमिट प्रक्रिया को तेज करेंगे। दुनिया के सबसे बड़े ताड़ के तेल उत्पादक ने 28 अप्रैल को तेल के निर्यात को रोक दिया, जिसका उपयोग वह खाना पकाने के लिए करता है। घर पर बढ़ती कीमतों को नियंत्रित करने के प्रयासों में सरकार ने 23 मई से निर्यात को फिर से शुरू करने की अनुमति दी, लेकिन घरेलू आपूर्ति की सुरक्षा के लिए नीतियां बनाई, जिसमें तथाकथित घरेलू बाजार दायित्व डीएमओ भी शामिल है, जिसके तहत उत्पादकों को पहले अपने उत्पादों का एक हिस्सा घर पर बेचना होगा। उद्योग समूह और व्यापारियों ने कहा कि नीतिगत बदलाव लाल फीताशाही और निर्यात परमिट जारी करने में धीमी गति से हुए, जिससे प्रतिद्वंदी मलेशिया से कमजोर उत्पादन के बीच वैश्विक ताड़ के तेल की कीमतों को उच्च बनाए रखने में मदद मिली। साथ ही आपको बता दें कि इंडोनेशिया पाम ऑयल एसोसिएशन के एक अधिकारी ने शुक्रवार को कहा कि कई पाम ऑयल मिलों ने निर्यात में कमी करने के कारण किसानों से ताड़ के फल खरीदना बंद कर दिया है, जबकि किसानों ने शिकायत की कि फलों की कीमत में गिरावट के बाद प्रतिबंध से पहले देखे गए स्तरों पर अभी तक सुधार नहीं हुआ है। तो फिलहाल इस शो में इतना ही। अगले शो में फिर मुलाकात होगी एक नई खबर के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए Ajayastromoneyguru. नमस्कार।